अगर आपकी बज़े से किसी की आखों में आशू आते हैं तो ध्यान रखना याशू आगे चलकर आपकी आखों में भी आएंगे चाहने वाले हजार मिल जाएंगे आप डूटना कोई निभाने वाला बुरा वक्त एक ऐसी जीवदारी है जो जिन्द की जिना सिखा देती है पौद्दों में प्रती दिल पानी देना होता है पर फल मौसम में हैं आते हैं इसलिए जीवन में तहरे रखें क्योंकि हर काब समयपारी होता है सरवादिक आनन, उन्हें प्राप्त होता है, जो अकेले रहने की कला सीख चाते हैं इसने किसी और को आपके लिए छोड़ा, वो आपको भी किसी और के लिए छोड़ेगा इसे आप समझना चाते हैं, उसके साथ आपको बैठना तो पड़ेगा ना कभी तो आप उसे समझ पाएंगे तो खुद के साथ मौन में बैठना शुरू करें काम बड़ा करें मगर बरताव ऐसा करें कि मैंने तो कुछ किया ही नहीं क्योंकि एक महान व्यक्ति की आई पैचान होती है मैं किसी से अच्छा करूँ क्या फरक पड़ता है मैं किसी का अच्छा करूँ बहुत फरक पड़ता है किसी के भी बारे में गलत अनुमान मत लगाया करें क्योंकि आप नहीं चानते कि उसकी जिन्दकी में कितनी उलजने है जीवन के सारी चुनोतियों के खिलाब सबसे बड़ा अथियार है आपका सांत मन अच्छे बुरे हर काम की नियू मन में ही होती है अगर मन सही हो जाए तो को भी व्यक्ति गलत काम नई कर सकता है लोगों की बातों को अगर अपने उपर बोच बना कर डालोगे तो उनके निचे डब जाओगे बायतर आईए है कि उनकी बातों पर पाव रख कर उपर चड़ने की कोशिस करें यकीन एक तिम उन्चाय पर पहुची जाओगे उत्तम से सर्वत्तम वाई हुआ है इसने आरुसनाओं को सुना है और सहा है आप अपने उन कारणों के लिए जिमिदार नई है जो अन्दे लोगों के दिमाग में मौजूद है शिक्षा एक ऐसा बिक्स है जो दिल में उगता है दिमाग में पलता है और चुबान से फल देता है अच्छे के साथ बुरा भी उसके अच्छे के लिए ही होता है दो पल की जिन्दकी के दो दियों में किसी को प्रेव देना सबसे बड़ा उफार है और किसी का प्रेम पाना सबसे बड़ा सम्मान है अगर आपको किसी काम को करना है तो पहले उस काम की योग्य बनना होगा जब रदय धहलेवान और बुद्धी बलवान हो जाती है तो जिवन की हर चुनोती आसान हो जाती है कोई भी वैक्टी इतना खुबसूरत नहीं होता जितना उसे चाहने वाला उसे बना देता है जब आप बहुत ज़्यादा किसी के करीम हो जाते हैं तब उसकी दवारा बीचे गए मेसेज भी आपको उसी की आवाज में सुनाई देते हैं